Hi guys, I am dear X Patel and welcome back to our YouTube channel Pharmacure. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ciprofloxacin टैबलेट्स के बारे में। एक ऐसा टैबलेट जो कि टैबलेट तो एक है लेकिन अनेक बीमारियों में काम करती है, कई प्रकार की बीमारियों काम कर जाता है। तो हम ciprofloxacin टैबलेट्स के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे, सब कुछ जानेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो काफी नॉलेजेबल और इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले ciprofloxacin टैबलेट्स के बारे में हम थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं। बेसिक में यदि हम कैटेगरी की बात करें तो यह एक दवा brode spectrum antibiotic category की दवा होती है, जिसमें से यदि हम बात करें तो यह फ्लोरोक्विनोलोन्स डेरिवेटिव्स की दवा होती है, जो कि ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों प्रकार के बैक्टीरिया पर वर्क करती है। मीन्स दोनों प्रकार के बैक्टीरिया की ग्रोथ को इनहिबिट करेगी, दोनों प्रकार के बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकेगी। और यदि हम इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो यह 250 mg और 500 mg दोनों स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल होती है। डोसेस फॉर्म की यदि हम बात करें तो इंजेक्शन, टैबलेट्स और ड्रॉप के फॉर्म में यह मार्केट में आती है। यदि हम इसके ब्रांड की बात करें तो ciplox 500 नाम फेमस ब्रांड है जो कि मार्केट में इजीली मिल जाता है। क्लिस्पर 500 नाम मार्केट में मिल जाता है, यह फेमस ब्रांड होते हैं। और भी फेमस ब्रांड होते हैं जैसे फ्लॉक्सिप 500, एल सिप्रो, सिप्रो पी और ciprofloxacin 500 नाम से भी यह मार्केट में इजीली मिल जाती है। यह सभी फेमस ब्रांड होते हैं जो कि मार्केट में मिल जाते हैं। यदि हम इसके मेन यूज की बात करें, मुख्य उपयोग की बात करें तो बैक्टीरियल संक्रमण में यह उपयोग की जाती है, चाहे वह संक्रमण ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से हो या ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हो, दोनों प्रकार से यह वर्क कर जाती है। तो बैक्टीरियल संक्रमण में यह उपयोग की जाती है। तो ये तो हो गया ciprofloxacin टैबलेट्स के बारे में थोड़ा सा बेसिक। अब हम बात करते हैं इसके डिटेल्ड यूज की कि कौन-कौन सी बीमारी में यह दवा उपयोग की जाती है। तो सबसे पहले हम जानते हैं श्वसन तंत्र या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। यदि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में किसी प्रकार का bacterial infection हो जो फेफड़ों से स्टार्ट होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है, कई बार फेफड़ों में इन्फ्लामेशन हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, तो इसमें भी यह दवा बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। दूसरा होता है यूरिन इन्फेक्शन। किसी वजह से यूरिन में इन्फेक्शन होता है, यूरेथ्रा में इन्फेक्शन होता है, ब्लैडर में इन्फेक्शन होता है, जिसके कारण कई बार क्या होता है, पेशाब आने में दिक्कत होती है, रुक रुक का पेशाब आती है, पेशाब में जलन होती है, पेशाब करने में दर्द होता है, पेशाब की जो यूरेथ्रा होता है उसमें सूजन आ जाती है। तो इसकी वजह से यदि कई बार bacterial infection की वजह से भी यह दिक्कतें सामने आती हैं, तो यदि इसमें यदि bacterial infection की वजह से यदि यूरिनरी सिस्टम में यदि कोई तकलीफ जाती है तो यह दवा बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। दूसरा ब्लैडर इन्फेक्शन, यदि जो जहां पर मूत्र एकत्रित होता है उसके बाद फिर वहां पर प्रेशर पड़ता है, फिर पेशाब जाता है कोई व्यक्ति, तो उसमें यदि कोई इन्फेक्शन हो तो उसमें भी बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। नेक्स्ट होता है टाइफाइड। यदि यह दवा कई बार कई मामलों में टाइफाइड में भी उपयोग की जाती है।
नेक्स्ट होता है pneumonia. Pneumonia ब्रोंकाइटिस, इन दोनों में भी यह दवा बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। नेक्स्ट होता है टीबी, टॉन्सिल और गिल्टी। देखिए टीबी के पेशेंट में भी यह दवा उपयोग की जाती है और गिल्टी जो कि यहाँ पर यहाँ पर गाल के आसपास थोड़ा सा नीचे होता है, सूजन भी आती है और दर्द भी होता है, तो उसमें भी यह दवा उपयोग की जाती है। टॉन्सिल, यदि आपके गले में अंदर टॉन्सिल हो जाते हैं तो उसमें भी यह दवा बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। साइनोसाइटिस, आंखों में सूजन, आंखों में संक्रमण, चेहरे पे सूजन, कान का सूजन, कान में संक्रमण और कान बहना, कान में किसी प्रकार का संक्रमण हो, चाहे कान बह रहा हो या कान में सूजन हो, कान दर्द कर रहा हो, आंखों में किसी प्रकार की सूजन हो, आंख भी कई बार ऐसा हो जाता है आंख भी बहने लगती है और आंखों में एक रेडनेस टाइप की आ जाती है और आंखों में ब्लैक स्पॉट्स आ जाते हैं, चेहरे पर सूजन आ जाती है, चेहरे पर ब्लैक स्पॉट्स आ जाते हैं, तो इन सभी बीमारियों में यह दवा बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर जाती है। नेक्स्ट स्यूडोमोनास इन्फेक्शन। स्यूडोमोनास एक बैक्टीरिया होता है जिसकी वजह से इन्फेक्शन होता है। इसकी इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन अभी के लिए यह समझिए कि स्यूडोमोनास इन्फेक्शन संक्रमण में उपयोग की जाती है। किडनी इन्फेक्शन, यदि किडनी इन्फेक्शन में किसी वजह से मूत्र फिल्टर नहीं हो पा रहा है, ब्लैडर तक नहीं पहुंच पा रहा है, किडनी में किसी प्रकार से फिल्ट्रेशन प्रॉब्लम हो रही है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के थ्रू, तो उसमें भी यह बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। नेक्स्ट होता है एंथ्रेक्स। चेहरे पर कई बार ब्लैक स्पॉट आ जाते हैं, रेड स्पॉट आ जाते हैं, उसमें भी बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। और नेक्स्ट एंड लास्ट होता है पेचिस और दस्त में। पेचिस और दस्त में फर्स्ट लाइन ड्रग होती है, यह बहुत अच्छी तरीके से वर्क करती है। तो ये थे ciprofloxacin टैबलेट्स के बारे में संपूर्ण उपयोग। यह उपयोग 20 से ज्यादा उपयोग हैं, 20 से ज्यादा बीमारियों में यह दवा उपयोग की जाती है। अब हम बात करते हैं इसके डोज की। यदि हम इसके डोज की यदि किसी एडल्ट में बात करें तो दिन में दो बार दे सकते हैं, 500 mg भी दे सकते हैं और 250 mg भी दे सकते हैं, दिन में दो बार दे सकते हैं और एक हफ्ते से दो हफ्ते तक दे सकते हैं। जरूरत के हिसाब से यह, यह दवा 15 से दिन से एक महीने तक भी दी जा सकती है, मीन्स दो हफ्ते से ज्यादा भी दी जा सकती है। यदि हम बच्चों में बात करें, बच्चों में यदि बात करें तो 12 से 18 साल के बच्चों में 15 mg पर केजी के हिसाब से हम दिन में दो, दो बार दे सकते हैं और यह भी दो हफ्ते तक दे सकते हैं और जरूरत के हिसाब से दो हफ्ते से ज्यादा भी बढ़ाई जा सकती है। और खाने के बाद देना होगा इस दवा को। यदि आप खाने के पहले दे देते हैं तो पेट में जलन, एसिडिटी सम-, जैसी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं, तो खाने के बाद ही इस दवा को देना होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। देखिए सभी दवा के साइड इफेक्ट होते हैं, तो इस दवा के भी साइड इफेक्ट हैं, उपयोग के साथ साथ साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो इसके दो प्रकार से साइड इफेक्ट हैं, कुछ हल्के साइड इफेक्ट भी हैं और कुछ गंभीर साइड इफेक्ट भी हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके गंभीर साइड इफेक्ट के बारे में। तो गंभीर साइड इफेक्ट में सबसे पहला होता है ब्रोंकोस्पाज्म, आपके फेफड़ों में कसावट लग सकती है आपको। दूसरा होता है ब्लड प्रेशर डिक्रीज, जिस पेशेंट को यह दवा दी जाए तो उसका ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो सकता है। तीसरा होता है एंजाइना, उस व्यक्ति के हार्ट में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ये कुछ गंभीर साइड इफेक्ट होते हैं। अब हम बात करते हैं कुछ हल्के साइड इफेक्ट हैं, जैसे कि उल्टी, मतली, चक्कर आना, सिर भारी होना, त्वचा पर चकत्ते होना, लाल चकत्ते होना, काले चकत्ते होना और धुंधला दिखना। इस प्रकार के साइड इफेक्ट हल्के साइड इफेक्ट होते हैं जो कि नॉर्मली सभी टैबलेट्स में देखने को मिलते हैं। अब हम बात करते हैं इस टैबलेट्स के साथ वार्निंग्स की। वार्निंग्स की बात करें तो अनसेफ इन प्रेगनेंसी में हम प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। दूसरा होता है अनसेफ इन लैक्टेटिंग वुमेन, किसी भी स्तनपान कराने वाली महिला को हम यह दवा बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। इसके साथ ही यदि हम किडनी, लिवर और हार्ट की बात करें तो बहुत कम साइड इफेक्ट देखे गए हैं, लेकिन हम एक रिक्वायर्ड अमाउंट में दें तो। अब हम बात करते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस की कि किन पेशेंट में हम इस दवा को नहीं दे सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें यदि कोई लिवर वाला पेशेंट है, कोई किडनी वाला पेशेंट है, कोई हार्ट वाला पेशेंट है, तो इस प्रकार के पेशेंट को हम यह दवा बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं, क्योंकि एक तो इसका साइड इफेक्ट भी होता है कि हार्ट में प्रॉब्लम हो सकती है, एंजाइना पेक्टोरिस हो सकता है, ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो सकता है। नेक्स्ट होता है यदि कोई मास्थेनिया ग्रेविस वाला पेशेंट हो तो मास्थेनिया ग्रेविस वाली डिसीज वाले पेशेंट को भी हम यह दवा बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। यदि कोई शुगर वाला पेशेंट है तो शुगर वाले पेशेंट को भी हम यह दवा नहीं दे सकते हैं। इतना आप ध्यान रखें कि यदि किसी पेशेंट को हार्ट डिसीज है तो उसको तो बिल्कुल भी हम यह दवा नहीं दे सकते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट हम बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, यह किस प्रकार से वर्क करती है। यदि हम कार्य करने के यदि तरीके को देखें तो यह डीएनए इनहिबिट करती है। मींस जब भी कोई बैक्टीरिया होता है तो उसकी ग्रोथ के लिए डीएनए रेप्लिकेशन आवश्यक तत्व होता है, आवश्यक कंटेंट के रूप में होता है। तो यह दवा डीएनए गायरेज इनहिबिटर होती है। यदि यह दवा बैक्टीरियल के डीएनए को ही इनहिबिट कर देगी, डीएनए नहीं बनेगा तो बैक्टीरिया रेप्लिकेट नहीं होगा और बैक्टीरिया की ग्रोथ वहीं पर रुक जाती है। तो डीएनए रेप्लिकेशन को यह इनहिबिट करती है। तो हम इस वीडियो में ciprofloxacin टैबलेट्स के बारे में संपूर्ण तरीके से समझ चुके हैं। यदि इसके बाद भी यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं ऐसे ही किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो से, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, वंदे मातरम। देखते रहिए Pharmacure.